प्रिय बच्चों, अनुस्वार और विसर्ग मैं आपको समझा चुकी हूँ। अब ये कार्य आप अपने हिंदी कॉपी में करेंगे। सबसे पहले आप डेट लिखेंगे, जिस डेट में आपको ये कार्य दिया जा रहा है। रेड लाइन लीव कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट लाइन में लिखेंगे अनुस्वार। छोटा आ, ना ना के नीचे कौन सी मात्रा है ये? छोटे ऊ की, आधा स, व, आ की मात्रा र, अनुस्वार। और इसका चिन्ह या इसकी मात्रा किस तरह से लगाई जाती है? देखिए ऊपर शिरोरेखा यानी लाइन बनी हुई है और उसके ऊपर ये बिंदु लगाया जाता है। इसको हम बिंदु भी बोलते हैं और अनुस्वार भी बोलते हैं। की मात्रा। वन लाइन लीव के साथ ही अब ये सारा वर्क करेंगे। अब इसकी पहचान मैंने आपको बताई थी कि जब ये अनुस्वार वाले शब्द होते हैं, हम इनको पढ़ते हैं, उच्चारण करते हैं तो कैसी ध्वनि निकलती है? नाक से निकलती है ध्वनि, सिर्फ़ नाक से निकलती है। जब हम इन शब्दों को पढ़ते हैं तो आवाज़ सिर्फ़ नाक से निकलती है तो वहाँ पर हम अनुस्वार लगाते हैं। जैसे ये शब्द है, अनुस्वार लगा हुआ है यहाँ पर देखिए, बिंदु लगा हुआ है। अंडा, लंगूर, अंक, पंख, मंजन, मंदिर, पतंग, डंडा, घंटा, लंका, झंडा, रंगीन। ये सारे शब्द आप मेरे साथ इसी तरह से पढ़ेंगे और ये कार्य आपको इसी तरह से अपनी कॉपी में करना है। अब आते हैं आपके वाक्य। इसी तरह से हेडिंग लिख लेंगे आप वाक्य। वन, देखो, अब यहाँ पर हमने ये कॉमा जैसा क्यों लगाया, ये अल्प विराम है। जहाँ हम थोड़ा रुकते हैं, वहाँ पर ये कॉमा लगाते हैं, इसको अल्प विराम कहते हैं। देखो, बंदर आया। टू, पतंग छत पर मत उड़ा। थ्री, कितना सुंदर मंदिर है। अब वाक्यों के बाद देखिए मैंने विराम लगा रखा है, आप भी इसी तरह से विराम लगाएँगे। नेक्स्ट पेज पर आप करेंगे विसर्ग की मात्रा। डेट लिखेंगे, जिस डेट में आप ये कार्य कर रहे हैं। उसके बाद रेड लाइन लीव कर देंगे। नेक्स्ट लाइन में लिखेंगे विसर्ग। वहाँ पर कौन सी मात्रा है ये? छोटी की मात्रा स, ग ग के ऊपर ये क्या है? र लगा हुआ है, विसर्ग। और इसका चिन्ह या मात्रा किस तरह से होती है? देखिए दो डॉट लगे हुए हैं, दो डॉट बनते हैं इस तरह से। विसर्ग ये है और उसकी मात्रा इस तरह से लगाई जाती है, उसका चिन्ह ये है की मात्रा। ये भी आपको इसी तरह से करना है, वन लाइन लीव के साथ आप ये वर्क करेंगे। अब ये शब्द पढ़ लेते हैं, विसर्ग वाले शब्द। इसमें मैंने आपको पहचान बताई थी कि ये जब हम शब्द पढ़ते हैं तो इनमें कैसी ध्वनि आती है? ह की ध्वनि आती है। प्रातः, तो इसी तरह से आप फिर से प्रातः लिखेंगे। प्रातः। एक शब्द को यहाँ पर ये तीन बार लिखा गया है, देखिए। प्रातः प्रातः प्रातः। स्वतः। प्रातः यानी सुबह। स्वतः अपने आप। स्वतः स्वतः स्वतः। छह छह छह। पुनः दोबारा। पुनः का अर्थ क्या होता है? दोबारा। पुनः पुनः। अतः अतः अतः। ये शब्द सारे आप इसी तरह से अपनी हिंदी कॉपी में करेंगे। अब आता है वाक्य। वाक्य पढ़ लेते हैं। क्या वाक्य दिए हुए हैं? वन, राजन प्रातःकाल छह बजे उठता है। काल यानी समय। सुबह के समय वो छह बजे उठता है। टू, पुनः घर को जा, यानी दोबारा। पुनः का अर्थ मैंने आपको क्या बताया? दोबारा। पुनः घर को जा। थ्री, बड़ों को नमः करो। नमः यानी मैंने क्या बताया था? नमः का अर्थ नमस्ते। बड़ों को नमः करो। ये कार्य आप इसी तरह से अपनी हिंदी कॉपी में करेंगे। ये कार्य आप स्वयं करेंगे बिल्कुल साफ साफ हैंड राइटिंग में।